तो यह लो गाईज मेरे नाम दर्मेश और मैं आज आपको बताने वालो कि आपका जियो का जो सिमकाड है उसके स्पीड कैसे बढ़ाई जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास जियो का सिमकाड और एक लाइफ का डिवाइस भी है लाइफ के डिवाइस के होने के बावजुद अब यह जो इंटरनेट वह टूजी जैसा जल रहा है तो स्पीड देखी सकते हो उपर मेरे इंटरनेट स्पीड मेटर आन है और आप स्पीड देख सकते हैं तो जी आप बहुत लिखाव आ रहा हो फिर भी यह बहुत शलो चल रहा है और मैं तो खाली 700 एम भी यूज कर भी और मैं करेकर आप के लिए काम ना है तो आपके लिए सेकंड मैठल का में का है तो फ़र्स्ट उफम्हƯ्ज काम कि बाता देता हो हम अब बठत है इस वीडियो में जो मैं आपको अब बताऊंगा वह एक़ लो जो था Um आपके लिए एक new APN create करता हूं इसका नाम आपको डलना है इंटरनेट एक्टूली नेम से कोई फर्रक नहीं पड़ता नेम आपका नाम डौने तो भी कोई फर्रक नहीं पड़ेगा वह तो इंटरनेट तो वैसे स्प्रेट पकड़ेगी और APN में डालना हैं आपको जी ऐसा होता है कि जो फर्स्ट लेटर हम लिखते हो गैपिटल होता है यह कैपिटल नहीं होना जी वर्नाप करनेट बहुत चलेगा और फिर एट्यूकेशन टाइप में नून सिलेक कर लेना और एपिएंट टाइप में डिफॉल्ट लिख देना डिफॉल्ट लिखने के बाद जो एपिएंट प्रोटोकॉल है इस पे आई पी भी फॉर और यह अपॉन आई पीवी सिक्स और नीचे रोमिंग में भी यही डाल देना है इन दोनों में ये डालने के बाद को यहां पे य olabilir कare यहां पे लीए सब के लिए नहीं है मैं बता देता हूं अगर आपके पास ट्रु फोर्जी है जया जैसे कि यह वह बहुत सरे ऐसा वहते दी जो सिर्फ फोर फोरिग सी इसा कर बहूं को पता नहीं है कि आपका pro तो इसे गूगल पर सर्च कर लिए आपका फोन का मॉडल नेम और लिखे इस टूफोर जी तो गूगल पर बता देगा कि वो टूफोर जी है या नहीं अगर आपका फोन अगर आपका फोन नहीं है तो आपको अनस्पेसिफाइड सेलक करना ठीक है अब फिला तो मेरा फोन एल्टी है मैं तो एल्टी सेलक करूंगा अब यहां जो कुछ सर्वर दिख रहा है उसमें जाहिए और यहां लिख लिए www.google.com अब आपको यह एपिन सेव कर देना है ओके तो जैसा कि आप देख सेते हैं मेरे बास आप दो दो एपिन हो चुके आपको दो इपिन नी बनाने यह तो मेरे पहले से सेट है क्योंकि मेरे डाउंडोडिंग शालू है मेंकर आपको स्वीड बतानी है ना कितनी श्विड़ा याद रखिए डेटा रोमिंग सबसे मेन है डेटा रोमिंग तो आपका और रहना ही चाहिए और प्रिफरेंस नेटवर्क टाइप में जाके एल्टे इसलेक कर लेना यह कि यू रहता है अगर आपने बीर में एल्टी सेलेक किया है तो ही यह आप एल्टी डालना अगर अप सेटिंग डाल दिये फिर भी उनकी स्वीट नहीं आपा रही है ठीक है यह है वीपीएन सेटिंग आपको क्या करना है वह अपने प्लेश्टोर में जाना है और यहाँ पर सर्च करना है तर्बो वीपीएन ठीक है यह देखिए टर्बो वीपीएन कुछ इस तरह का दिखीगा आपको इसे डाउम्लोड कर लेना है गूगल प्लेश्टोर से ठीक है बहुत आसान इसे डाउम्लोड करना जब यह डाउम्लोड हो जाए तब इसे ओपन कर लीजेगा यह बात ध्यान रखिए कि उसे ओपन करने से पहले आपका डाउम्लोडिंग पहले से स्टार्ट रहना चाहिए और अगर नहीं होगा तो भी चालेगा इतना ज्यादा परक नहीं पड़ेगा कि बाद में सर्वर लोकेशन से लख कर लेना यह रहा है और यहां पर जैसे कि आप देख सकते युनाइटेट किंग्डम का फूल नेट्वरक है और इंडिया का फूल नेट्वरक है ठीक है अब आप ऐसा मत सोचे कि आप इंडिया में है तो आपका नैट तो वाइस अपन जिस नेट्वरक फूल होता है मैक्सिमम वह से लग कीजिए का यह बहुत फास्ट रहेगा आप उपर स्पीड तो नोटी स्कारिज तो कि होंगे फिफ्टी के बी ओपर जाई नहीं लिए और मसे फॉर्टी थरी तक आ रही है मैक्सिमम ठीक है एक काम करते है पहले हम यूनाइटेट किंग्रम स्ट्रक कर दें है कि अगर यह करेक्ट नहीं हो पाया अगर एक बार में करेक्ट ना हो जाए तो दूसरे बार भी ट्राइब कीजिगा अगर यह फिर भी करेक्ट नहीं हो रहा है तो भी एक सॉलेशन है आप नोटिफाय कर सकते हैं यहां पर जो है कुछ भी अभी लिखावा आने रहा है फिलाल अब जब एबेल सेटप हो जागा तब मैं आपको बताओंगा कि क्या लिखावा आता है के काम करते हैं इसे हम रिपैर करते हैं एक बार कि अब यह थोड़ा नीचे चला चुका है चलिए इंडिया सेलेक करते हैं इस बार आप लोग बस स्पीड नोटिस करते रहे ना जब सर्वर कनेक्टेड हो जागा तब कैसी स्पीड आईगी तो आप उपर स्पीड देख सुके हैं तो फिर आपने स्पीड तो परफेक्ट नोटिस की होगी पहले की स्पीड और अपके स्पीड जैसा कि मैं आपको कहा था कि इंडिया का सर्वर याप यह सौचिंगे कि इंडिया के सब्सक्राइब कर देख सकते चल रहे हैं अब तो इस तरह आप अपनी बढ़ा सकते हो की गाइस अगर आपने इसे टेस्ट किया और आपका सक्सेस्फुली टेस्ट हो गया हो तो फिर प्लीज में को लाइक देजिएगा मेरे वीडियो को और अगर आप मैंको पता है यूज करने के बाद कंटा लाता है लाइक देने का वापस आके यूट्यूब पर वीडियो ढूंके तो काम किजिए अभी लाइक देजिए और इसे पूरा ट्राइ कीजिएगा यह पक्का काम करें ठीके गाइस थैंक्स फूर वाचिंग मैं वीडियो और अ अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो प्लीज नीचे कमेंट कर देना तो मैं सॉल्वेशन दोंगा ठीके थैंक्स